दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडिया और नएनी जैनकारी के वाला आपके लिए आज मैं आपके लिए एक ऐसा बिजनिस आइडिया लेके आई हूँ जो कि आपका पूरे बारा महीने चलता रहेगा और वो भी बहुत अच्छे से चलेगा और सबसे इंपोर्टन चीज ये कभी बन नहीं होगा और मार्जिन इंक्रीज होता रहेगा तो फिर आप इस वीडिय बात करते हैं कि क्या करना होता है इस बिजनिस में दोस्तो इस बिजनिस में आपको सबसे पहले एक जगह का परबन करना होता है जहां से आप इस काम को शुरू कर सकते हैं इसके बाद आपको नोटबुक बनाने के लिए मशीन खरीदनी होती है और कच्छा माल खरीदना होत इसके बाद आप दो या तीन कारीगर लगाकर काम को शुरू कर सकते हैं। माल तियार करने के बाद आप उसे होलसेल और रिटेल मार्किट में बेशते हो और मुनाफ़ा कमाते हो। अब आपको बताते हैं कि इस काम में आपको कैसी और कितनी जगेह चाहिए होगी। दोस्तों आपको इस काम के लिए कम से कम 40 किस जगेह की दूरत होगी जहां से आप माल को तियार करते हो। और जगेह किसी भी इस्तान पर हो सकती है। इस काम में अच्छी लोकेशन की आपको दूरत नहीं होगी क्योंकि आप माल सिर्फ तियار कर रहे हो उसे आपको बेशना नहीं है नुरिस्तान से तो रिस्तान कोई भी हो सकता है अब आपको बताते हैं कि मशीन कितनी लगेंगी और मशीन कितने रुपे में आपको मिल जाएंगी झाल से तो रिस्तान कितनी लगेंगी और में भी हो सकता है कि रिस्तान साथ कितनी लगेंगी जाएंगी। झाल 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 अगर आप माशीन के डेलर का नमबर और आडरेस हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। इनके नमबर पर आप फोन करके माशीन खरीड सकते हैं या कोई अजिक जानकरी या अगर आपको चाहिए या मूशीन के बारे में तो भी आप यहाँ पर ले सकते हैं अब आपको बताते हैं कि कच्छे माल क्या लगेगा, कहां से मिलेगा और कितने रुपे परसी किलो के हिसाब से मिलेगा दोस्तो कच्छे माल मैं आपको पेपर और नोड़ बुक का कवर खरीदना होगा, इसके अलावा आपको कुछ नहीं चाहिए दोस्तो नोटबुक का पेपर लाइनिंग वाला पूरी तरह से तियार मिल जाता है और नोटबुक कवर भी आपको तियार मिल जाते हैं आप अगर चाहें तो नोटबुक कवर पर औरडर पर अपनी नोटबुक का नाम लिखवा सकते हैं जिससे आप अपने नाम की नोटबुक मार्किट में सेल कर सकते हैं। इससे आगे चलकर आपका अपना नोटबुक ब्रैंड भी बन सकता है। दोस्तो ये कच्चा माल आपको किसी भी बड़े शहर की होलसेल मार्किट में मिल जाएगा। और दोस्तो ये कच्चा माल 50 रुपे से लेकर 60 रुपे परची किलो तक आपको मिल जाएगा। जागे है मशीन और कच्चे माल की विवस्ता करने के बाद आपको मैन पावर चाहिए होगी। जिसके लिए आप दो कारीगार रख सकते हैं माल तयार करने के लिए। दोस्तो अब बात करते हैं प्रॉफिट की। इस काम में 100 पेज की एक नोटबुक तयार करने में आपका जो खर्च आएगा वो 9 रुपे से 10 रुपे होगा। और आप इसको अगर होल सेल मार्किट में बेचेंगे तो आपको एक नोटबुक पर 4 रुपे से 5 रुपे मिल जाएंगे। अगर रीटेल मार्किट में आप अपना माल ले जाकर बेचते हैं तो एक ही नोटबुक पर आपको 7 रुपे से 8 रुपे मिल जाएंगे। तो दोस्तो इस काम में मुनाफ़ा भी अच्छा है एक बार आप अकर इस काम को शुरू कर लेते हैं तो आपको बस होल सेल और रिटेल मार्किट में अपने सम्मन्द अच्छे करने होंगे जिससे आप जादा से जादा माल बेच सकें इतना ही था आज की वीडियो में वीडियो को लाइक करें शेर करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकान को दबाएं जिससे आपको हमारी सबी वीडियो की जानकारी मिलती रहें बाए दोस्तों अगली वीडियो में मिलते हैं झाल झाल